Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम आपको पढ़ाने वाले हैं वृत्त। डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर के माध्यम से हमने आपके साथ डिस्कस किया था कि आपकी जो यूनिट थ्री है, जिसका नाम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अर्थात निर्देशांक ज्यामिति है, उसमें आपको चार चैप्टर पढ़ना है। एक वृत्त है, एक परवलय है, एक दीर्घवृत्त है और अगला है हमारा अतिपरवलय। तो आज के इस लेक्चर में मैं आपको वृत्त पढ़ाने वाला हूं। डियर स्टूडेंट्स, वृत्त के क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इजी होते हैं, लेकिन उसके पहले बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि वृत्त के जितने भी बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो एक दो लेक्चर के माध्यम से वृत्त से संबंधित जितने भी चीज़ें हैं जिनका यूज होता है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, उन सभी टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। जिन डेरिवेशन की आवश्यकता होगी उनका हम लोग डेरिवेशन करेंगे और जो फार्मूले होंगे उनको लर्न करने का तरीका सिखाएंगे। साथ ही साथ उन फार्मूलों को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं और किस तरह के क्वेश्चन जो है वृत्त के कंसेप्ट पर हमारे सिलेबस में आते हैं, सारी बातें डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बारी आप लोगों से कहना चाहेंगे कि फटाफट से आप सभी के सभी लोग आज के इस लेक्चर को ज़रूर शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये वृत्त का फर्स्ट लेक्चर है जिससे सभी के सभी स्टूडेंट्स इसको देखें और अपनी प्रिपरेशन अच्छी कर पाएँ। तो आइए डियर स्टूडेंट्स, हम लोग स्टार्ट करते हैं वृत्त से। देखो डियर स्टूडेंट्स, वृत्त को पढ़ने से पहले, क्योंकि वृत्त का समीकरण वगैरह जो कुछ भी हमें पढ़ना, हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था कि जैसे हम लोग सरल रेखा अर्थात स्ट्रेट लाइंस पढ़ते हैं तो उसमें रेखा के समीकरणों के तमाम रूपों के बारे में पढ़ते हैं। रेखा से संबंधित कुछ कंसेप्ट होते हैं, कुछ तथ्य होते हैं, उनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि दो रेखाएं लंब होती हैं तो क्या कंडीशन होती है, दो रेखाएं समांतर होती हैं तो क्या कंडीशन होती है। उसी प्रकार से डियर स्टूडेंट्स, हमें वृत्त के बारे में भी सब कुछ पढ़ना है कि वृत्त का समीकरण क्या होता है, क्या वृत्त के समीकरण का एक ही रूप होता है या एक से अधिक रूप होता है, वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके पहले सबसे पहला काम हमारा है डियर स्टूडेंट्स कि हम लोग समझें वृत्त अर्थात सर्कल होता क्या है। वृत्त जिसको इंग्लिश में हम लोग बच्चों क्या बोलते हैं, सर्कल बोलते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है। तो डेफिनेशन बहुत ही छोटी सी है, ध्यान से सुनिएगा। कहा जाता है डियर स्टूडेंट्स, किसी भी समतल में बिंदुओं का ऐसा समूह या बिंदुओं का ऐसा बिंदुपथ, किसी भी समतल में बिंदुओं का ऐसा समूह जिनकी दूरी एक निश्चित बिंदु से सदैव नियत रहती है, सदैव कांस्टेंट रहती है, उसी को वृत्त कहा जाता है। अभी आप ध्यान दीजिए, ये मैं यहाँ पर क्या बनाया, ये है बिंदुओं का समूह और ये क्या है डियर स्टूडेंट्स, एक फिक्स पॉइंट है, एक निश्चित बिंदु है। तो परिभाषा कहती है कि बिंदुओं का, किसी बिंदु का ऐसा बिंदुपथ या बिंदुओं का ऐसा समूह जिसकी एक निश्चित बिंदु से जो दूरी होती है, ये दूरी जो होती है वो हमेशा कांस्टेंट होती है, नियत होती है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, वृत्त कहते हैं। बिंदुओं के इस समूह को वृत्त की परिधि कहा जाता है। बिंदुओं के इस समूह को वृत्त की परिधि कहते हैं, जिसको हम लोग इंग्लिश में डियर स्टूडेंट्स सरकमफ्रेंस कहते हैं। सरकमफ्रेंस ऑफ द सर्कल के नाम से जाना जाता है। यह जो निश्चित बिंदु होता है, इस निश्चित बिंदु को डियर स्टूडेंट्स वृत्त का केंद्र कहते हैं। इस निश्चित बिंदु को हम क्या कहते हैं? वृत्त का केंद्र कहते हैं, जिसको इंग्लिश में सेंटर कहा जाता है। और इस निश्चित दूरी को वृत्त की बच्चों क्या कहते हैं? त्रिज्या कहते हैं, जिसे इंग्लिश में रेडियस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रेडियस कहा जाता है। ये छोटी-छोटी चीजें थी। ये है वृत्त की परिभाषा। क्या बताया हमने डियर स्टूडेंट्स? बिंदुओं का ऐसा समूह या किसी बिंदु का ऐसा बिंदु पथ जिसकी एक निश्चित बिंदु से दूरी सदैव नियत होती है, सदैव फिक्स होती है, उसी को हम लोग वृत्त कहते हैं। बिंदुओं के समूह को वृत्त की परिधि अर्थात सरकमफ्रेंस ऑफ द सर्कल कहा जाता है। निश्चित बिंदु को वृत्त का केंद्र कहते हैं और निश्चित दूरी को वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। इसकी डेफिनेशन है। ये डेफिनेशन आपको पता भी होनी चाहिए, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। कह सकते हैं बच्चों, बिंदुओं का ऐसा समूह, ध्यान देना क्या बोलेंगे, बिंदुओं का, बिंदुओं का ऐसा समूह, नोट करिएगा आप लोग, ऐसा समूह जिसकी, जिसकी एक निश्चित बिंदु से दूरी, एक निश्चित बिंदु से दूरी नियत रहती है, या नियत मतलब क्या होगा बच्चों, कांस्टेंट, ठीक है, कांस्टेंट रहती है, ठीक है, वृत्त कहलाता है। क्या कहलाता है डियर स्टूडेंट्स? वृत्त कहलाता है, या उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वृत्त कहते हैं। छोटी सी डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए कि बिंदुओं का ऐसा समूह जिसकी एक निश्चित बिंदु से दूरी सदैव या दूरी नियत कांस्टेंट रहती है, वृत्त कहलाता है। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जो बिंदुओं का समूह है, ध्यान दो बच्चों, बिंदुओं का समूह, बिंदुओं का जो समूह होगा, बिंदुओं का समूह वृत्त की परिधि कहलाता है। वृत्त की क्या कहलाएगा डियर स्टूडेंट्स? वृत्त की परिधि कहलाता है, है ना, वृत्त की परिधि कहलाता है। बात समझिएगा आप लोग, जो बिंदुओं का समूह होगा, देखो डियर स्टूडेंट्स ये इंपॉर्टेंट है जो डेफिनेशन आपको लिखवा रहे हैं और बता रहे हैं, क्योंकि अभी इसी का यूज करते हुए ही हम वृत्त के समीकरण का डेरिवेशन करेंगे, इसीलिए जो चीज़ें आपको बताई जा रही हैं वो इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान से आप लोग समझिए। अगला हमने बताया बच्चों कि जो निश्चित बिंदु होता है, ध्यान दो, निश्चित बिंदु, निश्चित बिंदु जो होता है, निश्चित बिंदु वृत्त का केंद्र कहलाता है। वृत्त का क्या कहलाएगा बच्चों? केंद्र कहलाता है, ठीक है। तथा निश्चित दूरी जो होती है, निश्चित दूरी जो है डियर स्टूडेंट्स वो वृत्त की क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। ये हो गया वृत्त का कंप्लीट कंसेप्ट। फिर से एक बार सुन लीजिएगा, बिंदुओं का ऐसा समूह, इंग्लिश में बोलेंगे the group of points are the locus of the points which is always equidistance, जो कि हमेशा समान दूरी पर होता है, फ्रॉम अ फिक्स पॉइंट, एक निश्चित बिंदु से, इज नोन एज सर्कल। आप लिख सकते हैं इंग्लिश में द ग्रुप ऑफ पॉइंट्स, मैं लिख देता हूं, या the locus of points, the group of points which is always equidistance, equidistant from a fixed point, from a fixed point is known as circle, is known as circle. उसी को क्या कहते हैं dear student, circle. The fix point is known as centre of the circle, the fix distance is known as radius of the circle, and the group of points, the locus of point is known as circum of the circumference of the circle. तो ये वृत्त की बेसिक डेफिनेशन थी। चूंकि हम लोगों को वृत्त के समीकरण के बारे में पढ़ना है, वृत्त के बारे में पढ़ना है, तो इतनी चीज़ें हमें जान लेना, समझ लेना बहुत ही ज़रूरी था। इसको आप लोग नोट करिएगा डियर स्टूडेंट्स, फिर हम लोग धीरे धीरे करके अपने टॉपिक के अंदर पढ़ेंगे। अब हम थोड़ा सा चर्चा करेंगे some terms related to circle, वृत्त से संबंधित कुछ तथ्य, जैसे वृत्त की जीवा क्या होती है, वृत्त की छेदक रेखा क्या होती है, ये सब पता होनी चाहिए, क्योंकि इन सभी चीज़ों का अभी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, यूज़ करना पड़ेगा जब हम लोग वृत्त के समीकरण के बारे में डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मैं आपको बेसिक कंसेप्ट बता रहा हूँ। अगर आप लोग मेरी क्लास लेते हैं तो आपको पता होगा कि हम एकदम बेस से उठाते हैं, टॉप तक पहुंचाते हैं, ये हमारे पढ़ाने का तरीका है। तो अगला टॉपिक हमारा डियर स्टूडेंट्स क्या है, वृत्त से संबंधित कुछ तथ्य या वृत्त से संबंधित कुछ परिभाषाएं, वृत्त से संबंधित कुछ परिभाषाएं, कुछ परिभाषाएं, some terms related to circles या some definitions related to circles. इसको भी एक बार रिकॉल करिए, तब हम लोग पढ़ेंगे वृत्त का समीकरण। क्या बोलेंगे डियर स्टूडेंट्स को, some definitions related to circles. वृत्त से संबंधित कुछ डेफिनेशंस हैं, कुछ टर्म्स हैं जो हमें पता होने चाहिए, इनका हम लोग यूज़ करेंगे। जैसे सबसे पहला टॉपिक जो आता है, सबसे पहली बात जो आती है डियर स्टूडेंट्स, वो आती है वृत्त का केंद्र, जो ऑलरेडी आप लोग जान चुके हैं, जो फिक्स पॉइंट होता है उसी को हम वृत्त का केंद्र कहते हैं। दूसरी चीज़ बच्चों होती है वृत्त की त्रिज्या। इसको भी अभी हम लोगों ने अच्छे से सीख लिया है कि जो फिक्स डिस्टेंस होती है उस फिक्स डिस्टेंस को हम लोग रेडियस बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं। तीसरी बात बच्चों आता है व्यास, जो ऑलरेडी आपको पता है कि व्यास जो है, जिसको हम लोग इंग्लिश में डायामीटर कहते हैं, ये त्रिज्या का दो गुना होता है। ये त्रिज्या का क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, दो गुना होता है, उसी को हम लोग व्यास कहते हैं। अगली बात आती है डियर स्टूडेंट्स हमारी जीवा की। जीवा जिसको हम लोग इंग्लिश में कॉर्ड कहते हैं, इसका भी कहीं ना कहीं यूज होता है। अगली बात आती है डियर स्टूडेंट्स जो है स्पर्श रेखा की, या स्पर्शी कहते हैं उसको, चाहे स्पर्शी कह दो चाहे स्पर्श रेखा कह दो, दोनों का मतलब एक ही, इंग्लिश में इसको टेंजेंट कहा जाता है। ठीक है, अगला होता है बच्चों छेदक रेखा। क्या होती है छेदक रेखा, जिसको हम लोग इंग्लिश में सेकेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? सेकेंड कहते हैं। बाकी बच्चों इसमें वृत्तखंड, त्रिज्यखंड भी चीज़ें आती हैं। जैसे एक होता है हमारा वृत्तखंड। क्या होता है? वृत्तखंड होता है डियर स्टूडेंट, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं इंग्लिश में, सेगमेंट बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, इसको सेगमेंट बोलते हैं। आठवें नंबर पे आपका जो है उसको हम लोग त्रिज्यखंड कहते हैं। और ये जो त्रिज्यखंड है डियर स्टूडेंट्स, इसे हम लोग सेक्टर के नाम से जानते हैं। बट ये सारी चीज़ें अभी यूज़ होने वाली नहीं है। यही जो केंद्र है, त्रिज्या है, व्यास है, जीवा है, स्पर्शी है, इन्हीं के बारे में हम लोगों को थोड़ा-थोड़ा करके जान लेना है। तो आइए थोड़ा-थोड़ा करके रिकॉल कर लेते हैं कि केंद्र क्या है, त्रिज्या क्या है, व्यास क्या है, जीवा क्या है और स्पर्शी क्या है। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि वृत्त का समीकरण क्या है, वृत्त का मानक समीकरण क्या होता है, उस वृत्त का समीकरण क्या होता है, इसके केंद्र के निर्देशांक क्या और के, मतलब सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अभी आप समझिए, जैसे बच्चों हम लोगों ने क्या किया, एक वृत्त बना लिया, ठीक है, समझते चलना। तो यहाँ पर जो होगा ये, ये वृत्त का क्या कहलाएगा डियर स्टूडेंट्स, इसको हम लोग वृत्त का क्या कहते हैं, केंद्र, जिसको हम लोग इंग्लिश में सेंटर कहते हैं। अब यहाँ से वृत्त के केंद्र से परिधि पर कहीं कर भी दूरी मिलाइए, वो दूरी समान होगी, और इस दूरी को हम लोग क्या बोलेंगे डियर स्टूडेंट्स, त्रिज्या बोलेंगे, जिसको इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, रेडियस कहते हैं। ठीक है, अगला आता है बच्चों व्यास। आपको पता है कि इसको पूरा अगर ऐसे हम लोग मिला देंगे तो इस तरीके से जो बनता है उसको हम लोग व्यास कहते हैं। और डियर स्टूडेंट्स, आप बहुत छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि जो व्यास होता है वो त्रिज्या का क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, दो गुना होता है। ये सारे लॉजिक, ये सारे कंसेप्ट यूज होंगे इस चैप्टर में, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि आप सोच रहे हो कि सर ये तो मतलब छोटी चीज़ें हैं, नहीं, इन सब का यूज होगा, इसलिए मैं इसलिए इसको थोड़ा सा रिकॉल कर लेना जरूरी हो जाता है। तो ये हो गया बच्चों व्यास, त्रिज्या। जीवा क्या होती है? जो हमारा वृत्त है वो कई सारे बिंदुओं का बिंदुपथ है, तो वृत्त की परिधि पर कहीं पर भी दो बिंदु दिए गए हों, उन दोनों बिंदुओं को ऐसे मिलाया जाए तो जो हमें रेखा प्राप्त होती है, इसी को बच्चों जीवा, इसी को कार्ड कहते हैं। वैसे ये रेखा नहीं होती है, ये रेखा खंड होता है बच्चों। क्या होता है? रेखा खंड होता है, इसी को जीवा कहते हैं। अगला हमने लिखा स्पर्शी, जो वृत्त को किसी एक बिंदु पर स्पर्श करते हुए जाती है उसको हम लोग क्या कहते हैं? वृत्त की स्पर्शी कहते हैं, उसको हम लोग टेंजेंट कहते हैं। अगली बात आती है बच्चों छेदक रेखा की। जब कोई भी रेखा वृत्त को दो बिंदुओं पर छेद के जाए, काट करके जाए, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? वृत्त की छेदक रेखा कहते हैं। उसी को डियर स्टूडेंट्स हम लोग सेकेंड ऑफ द सर्कल के नाम से जानते हैं। अब दो चीज़ें और बनती हैं, वृत्तखंड और त्रिज्यखंड। बता देता हूं कि जैसे हमारे पास कोई वृत्त है और इस वृत्त की एक जीवा खींचे तो वृत्त हमारा दो भागों में बट जाता है। प्रत्येक भाग जो होता है डियर स्टूडेंट्स उसे वृत्तखंड कहा जाता है। छोटे वाले को लघु वृत्तखंड कहते हैं, बड़े वाले को दीर्घ वृत्तखंड के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और अगली चीज़ यह है कि अगर मान लो ये वृत्त है, इसके केंद्र से दो त्रिज्या मिला दी जाए इस तरीके से ला करके, तब भी क्या होता है कि हमारा ये जो वृत्त है दो भागों में बट जाता है। प्रत्येक भाग डियर स्टूडेंट्स त्रिज्यखंड कहलाता है। जो छोटा वाला भाग होता है वो लघु त्रिज्यखंड कहलाता है, जो बड़ा वाला भाग होता है वो दीर्घ त्रिज्यखंड कहलाता है। तो अभी तक जो भी बेसिक चीज़ें मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा था उससे मैंने आपको ये बता दिया कि वृत्त क्या होता है, वृत्त की बेसिक डेफिनेशन क्या होती है, उसमें ऐसे कौन-कौन से टर्म्स हैं जनरली जो हमें पता होनी चाहिए। अब सारी की सारी चीज़ें आप लोग जान चुके हैं। अब हम लोग इंटर करेंगे अपने सिलेबस में। अब आप लोग पढ़ेंगे बच्चों वृत्त का समीकरण। अब देखो जैसे डियर स्टूडेंट्स रेखा के समीकरण के अलग-अलग कंडीशन के बिहाफ पर अलग-अलग रूप होते हैं, उसी प्रकार से वृत्त के समीकरण के भी अलग-अलग कंडीशन के अकॉर्डिंग अलग-अलग रूप होते हैं, जिन्हें हमें क्या करना है, स्टडी करना है, जिन्हें हमें पढ़ना है। तो आइए हम लोग बात करते हैं वृत्त का समीकरण क्या होता है और किस रूप, कई सारे रूप हमें दिए गए हैं, सारे रूप आज के ही लेक्चर में नहीं समाप्त हो जाएंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे वृत्त का मानक समीकरण, साथ ही साथ हम लोग पढ़ेंगे ऐसे वृत्त का समीकरण जिसका हमें केंद्र और त्रिज्या ज्ञात हो तो किस तरीके से उसको हम लोग प्राप्त करते हैं, उसका डेरिवेशन कैसे होता है, सारी चीज़ें हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए बच्चों, हमारा टॉपिक है वृत्त का समीकरण। वृत्त का समीकरण, इक्वेशन ऑफ द सर्कल, वृत्त का समीकरण जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, equation, equation of the circle.
ठीक है, सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं वृत्त का मानक समीकरण। क्या बच्चों? वृत्त का मानक समीकरण पहला है हमारा। देखिएगा, सपोज करिए कि हमारे पास एक कोई वृत्त दिया हुआ है जिसका केंद्र बच्चों मूल बिंदु पर है। कहाँ है? मूल बिंदु पर है। मींस ये मूल बिंदु पर है तो यहाँ का कोऑर्डिनेट क्या होगा डियर स्टूडेंट? जीरो कामा जीरो होगा। और ये पता होता है कि हमें इसकी त्रिज्या दी गई है जो कि स्मॉल आर है। किसी किसी बुक में आर लिखा होता है, किसी किसी बुक में बच्चों ए से दिखाया जाता है। आपकी बुक में ए से दिखाया गया तो मैं ए से ही यहाँ रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ध्यान से सुनिए और समझिए। हमें एक ऐसे वृत्त का समीकरण ज्ञात करना है जिस वृत्त का केंद्र जीरो कामा जीरो अर्थात मूल बिंदु है और साथ ही साथ डियर स्टूडेंट्स इस वृत्त की जो त्रिज्या है वो ए हमें दी गई है। तो हमें क्या करना है, इसका समीकरण ज्ञात करना। ये हमारा पहला टॉपिक है, वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र मूल बिंदु तथा त्रिज्या ए हो। क्या पढ़ने वाले हैं पहला बच्चों? वृत्त का समीकरण पढ़ेंगे। वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र जिसका केंद्र मूल बिंदु मूल बिंदु तथा त्रिज्या ए है। ठीक, इसका हमें समीकरण ज्ञात करना है। अब हमारी बात को ध्यान रखिएगा, जब किसी का भी आपको समीकरण ज्ञात करना होगा, वो वृत्त हो, वो परवलय हो, वो दीर्घवृत्त हो या रेखा हो, किसी का भी समीकरण ज्ञात करना होगा तो सदैव क्या करते हैं, उस पर एक बिंदु स्वयं से लिया जाता है एक्स कामा वाई, और वो जिसका आप समीकरण निकालना चाह रहे हैं उसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग उसमें ऐसा रिलेशन बनाते हैं जो रिलेशन हमेशा के लिए सत्य हो। वही जो रिलेशन होता है वही रिलेशन डियर स्टूडेंट्स उस कर्व का इक्वेशन, उसका समीकरण कहलाता है। वो वृत्त हो, वो परवलय हो या अतिपरवलय हो, कोई भी। तो आइए करते हैं, या हम लोग मान लेते हैं डियर स्टूडेंट्स की माना, ध्यान देना, माना वृत्त पर, माना वृत्त पर कोई बिंदु, ध्यान देना, कोई बिंदु, कोई बिंदु पी एक्स कामा वाई है। ध्यान समझिए, हमने मान लिया कि इसकी परिधि पर कोई बिंदु P है जो कि क्या है, x कामा वाई है। अब ध्यान से सुनिए, अब जो वृत्त की डेफिनेशन है, वृत्त की जो डेफिनेशन है उस डेफिनेशन का यूज करते हुए आपको एक ऐसा रिलेशन बनाना है जो हमेशा के लिए क्या हो, सही हो। तो रिलेशन क्या बनेगा, थोड़ा ध्यान दीजिए आप लोग। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम इसका नाम O रख दें, ये बिंदु P है, तो अगर हम इस OP की वैल्यू निकालें तो क्या ये A के बराबर आएगा? क्योंकि डेफिनेशन यही कहती है कि वृत्त की परिधि पर कहीं पर भी कोई बिंदु होगा, अगर उसकी दूरी वृत्त के केंद्र से नापी जाएगी तो वह दूरी सदैव त्रिज्या के क्या होगी, बराबर होगी। तो यहाँ हम लोग लिख देते हैं अतः वृत्त की परिभाषा अनुसार, ध्यान देना, अतः वृत्त की परिभाषा अनुसार, ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स, अतः वृत्त की परिभाषा अनुसार, ठीक है, परिभाषा अनुसार क्या कहती है कि ये जो हमारा ओपी है वो डियर स्टूडेंट्स ए के बराबर होना चाहिए। अब आप देखिए इस ओपी की वैल्यू हम लोग कैसे ज्ञात कर सकते हैं। इस ओपी की वैल्यू को ज्ञात करने के लिए हमें दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फार्मूला, उसका सूत्र यूज करना पड़ेगा। तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र आपको पता होगा डियर स्टूडेंट्स कि जैसे हमारे पास एक बिंदु यहाँ दिया हो ए, इसका coordinate x one comma y one है, ये बिंदु बी है, इसका coordinate x two comma y two है। तो दूरी निकालने का सूत्र होता है ना under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। यही फार्मूला हम लोग अप्लाई कर देंगे। तो जब ओपी निकालेंगे तो देखो ध्यान से, अंडर रूट एक्स टू माने एक्स हो गया, तो x माइनस जीरो का whole square, y two means y हो गया, तो यहाँ हो गया डियर स्टूडेंट्स आपका कितना, y माइनस जीरो का क्या होल स्क्वायर बराबर ए के बराबर हो जाएगा। दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए, जीरो को खत्म करिए, ऐसे लिख दीजिए under root x square plus y square is equal to बच्चों ए। दोनों पक्षों का जब वर्ग कर दोगे तो आपको मिलेगा x square plus y square बराबर ए स्क्वायर, और यही जो आपको मिला है डियर स्टूडेंट्स, यही वृत्त का मानक समीकरण कहलाता है। कैसा मानक समीकरण? ऐसे वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र मूल बिंदु पर है और उसकी त्रिज्या ए है। अतः अतः अभीष्ट समीकरण, देखो क्या मिला है बच्चों, अगर हम अभीष्ट समीकरण की बात कर रहे हैं तो हमें मिला क्या है, x square plus y square बराबर ए स्क्वायर, ये हमें समीकरण मिला है और यही डियर स्टूडेंट्स वृत्त का मानक समीकरण कहलाता है। यह समीकरण यहाँ लिख देंगे, यह समीकरण जो यहाँ पे निकाला है हमने, यह समीकरण वृत्त का, वृत्त का क्या कहलाता है बच्चों, मानक समीकरण कहलाता है, स्टैंडर्ड इक्वेशन कहलाता है, ठीक है, मानक समीकरण कहलाता है। आप कहोगे सर ये समीकरण चलिए ठीक है आपने डिराइव किया, अब ये बताइए कि हम किस तरीके से इसका यूज करेंगे। अब सपोज दैट डियर स्टूडेंट्स आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि ऐसे वृत्त का समीकरण ज्ञात करो जिसका केंद्र मूल बिंदु है तथा उसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर। समझने का प्रयास करिए, त्रिज्या कितनी दी गई, पाँच सेंटीमीटर दे दी गई या पाँच इकाई दे दी गई, मात्रक नहीं दिया गया, और कह रहा है कि उसका जो केंद्र है वो कहाँ है डियर स्टूडेंट्स, मूल बिंदु पर है। तो आप उस वृत्त का समीकरण बताइए। तो वृत्त के समीकरण का सूत्र क्या होता है, x square plus y square equal to a square, जहां ए क्या है डियर स्टूडेंट्स, त्रिज्या है। तो आप पुट करोगे तो x square plus y square equal to five का स्क्वायर हो जाएगा, सॉल्व करोगे तो x square plus y square equal to twenty five मिल जाएगा। यही डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, वृत्त का समीकरण होगा। ये हमारा क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका है। तो आप लोग क्या रखेंगे ध्यान अपने दिमाग में कि वृत्त का मानक समीकरण क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, वृत्त का मानक समीकरण होता है X square plus y square is equal to a square. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वृत्त का मानक समीकरण कहते हैं, standard equation of the circle के नाम से जाना जाता है। अब बात यह होती है डियर स्टूडेंट्स, जैसे हम जिस वृत्त के समीकरण की बात कर रहे हैं, इस वृत्त का केंद्र क्या था, मूल बिंदु था, जीरो कामा जीरो था। लेकिन ऐसा भी वृत्त हो सकता है जिसका केंद्र मूल बिंदु पर ना हो, तब उसका समीकरण क्या होगा उसके बारे में अब हम लोग डिस्कस करने चल रहे हैं। तो हम पढ़ेंगे बच्चों वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र एच कामा के है, साथ ही साथ उसकी त्रिज्या जो है वो ए हमें अगर दी गई हो तो उस वृत्त का समीकरण क्या होगा। भाई अलग-अलग सिचुएशन होंगी, अलग-अलग कंडीशन होंगी, अलग-अलग कंडीशन के बिहाफ पे वृत्त के समीकरण का अलग-अलग रूप आपको प्राप्त होगा। वही तो हम लोगों को यहाँ पर पढ़ना है। डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर आपको बोर तो नहीं लग रहा है? अगर बोरिंग लगता है तो आप परेशान ना होइए। देखो यार, अगर हम चाहें ना तो क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएंगे, लेकिन जब मैं आपको कंसेप्ट सिखाता हूँ, रूल सिखाता हूँ, उनका डेरिवेशन क्या करना था मैं ये बता सकता ना। वृत्त का मानक समीकरण x square plus y square is equal to a square होता है और ए की वैल्यू आपको दी रहेगी डियर स्टूडेंट्स, ए की वैल्यू रखिएगा, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। खुशी तो बहुत मिलती, लेकिन जब कोई पढ़ाएगा या बाद में आप जाकर के जानेंगे तो हमें उल्टा सीधा बोलेंगे ना, हमारे एक टीचर थे, हमारे एक सर थे जो हमको कुछ बताते ही नहीं थे, क्योंकि कभी ना कभी तो आप जानेंगे। इसलिए मैं आपको खूब खूब मतलब खूब बढ़िया से फुल कॉन्फिडेंस के साथ पूरा सब कुछ सिखा रहा हूँ, ठीक है। आइए बच्चों, हम लोग पढ़ेंगे उस वृत्त का समीकरण, ठीक है। वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र एच कामा के तथा त्रिज्या जो है वो ए दी गई है, तब समीकरण क्या होगा। देखो डियर स्टूडेंट्स, ध्यान देना, वृत्त का समीकरण, वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र, ध्यान देना, जिसका केंद्र एच कामा के तथा त्रिज्या आर है या आर हो। अभी तक क्या था डियर स्टूडेंट, जो पहला रूप हम लोगों ने पढ़ा था उस रूप में हम लोगों ने देखा था कि वृत्त का केंद्र मूल बिंदु पर था और त्रिज्या जो है ए थी। देखो आर एनसीईआरटी की बुक में लिखा होता है, इसलिए हम बार बार लिख देते हैं, तो आर या ए कोई भी यूज कर सकते हैं। तो उस वृत्त का समीकरण क्या होगा ये हम लोगों को यहाँ पर फाइंड करना है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। आइए देखते हैं हमें क्या पता है। एक ऐसे वृत्त पता है, इस वृत्त का केंद्र बच्चों हमें दिया हुआ है एच कामा के, मान लो यह बिंदु ओ है, सही है।
अब इसकी त्रिज्या भी हमें पता है कि a है। हमें क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, इस वृत्त का समीकरण ज्ञात करना है, इसका इक्वेशन हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो इक्वेशन हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, ध्यान दीजिए, वही तरीका, किसी का भी इक्वेशन निकालना होगा, वो वृत्त है, वो परवलय है, वो अतिपरवलय है, वो दीर्घवृत्त है, वो रेखा है, किसी भी का इक्वेशन अगर हमें फाइंड करना होता है डियर स्टूडेंट्स, तो हमेशा उस पर एक बिंदु हमें लेना होता है x कामा वाई, और उसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग या ट्रिग्नोमेट्रिक किसी भी लॉजिकल चीज़ का यूज करते हुए x और y और जो चीज़ें गिवन हैं, जो हमें दी गई हैं, उनके बीच में एक ऐसा रिलेशन हमें तैयार करना होता है जो रिलेशन हमेशा के लिए सत्य हो, वही रिलेशन ही उस पर्टिकुलर कर्व का, उस पर्टिकुलर फिगर का इक्वेशन कहलाता है। तो कैसे करेंगे हम लोग, कहेंगे माना, माना वृत्त पर, वृत्त पर कोई बिंदु, ध्यान दो, पर कोई बिंदु क्या है, P x कामा वाई है, जैसा कि उसमें लिए थे। मान लिए अब यहां पर डियर स्टूडेंट्स कोई बिंदु पी एक्स कामा वाई हमने ले लिया, फिर से वही लॉजिक यूज होगा। अगर यहां से यहां की दूरी निकालें, माने P और O के बीच की दूरी निकालें, तो ये जो OP की दूरी होगी वृत्त की परिभाषा के अनुसार डियर स्टूडेंट्स ए के क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, जो कि अभी अभी आप लोगों ने लॉजिक यूज किया था। तो यहाँ हम लोग बोलेंगे वृत्त की परिभाषा अनुसार, ध्यान ना, वृत्त की परिभाषा अनुसार, ध्यान समझिएगा डियर स्टूडेंट्स, अगर हम वृत्त की परिभाषा की बात करें तो वृत्त की परिभाषा क्या कहती है कि हमारा जो OP है वो डियर स्टूडेंट्स ए के क्या होना चाहिए, बराबर, और OP का मतलब दो बिंदुओं के बीच की दूरी, तो x माइनस एच का होल स्क्वायर और plus dear students y minus k का whole square is equal to a हो जाएगा। दोनों पक्षों का वर्ग कर दोगे तो यहाँ आपको कितना मिलेगा, x माइनस एच का whole square plus dear students y minus k का whole square is equal to a square. यही हो जाएगा अभीष्ट समीकरण। यहाँ लिख देंगे यही वृत्त का अभीष्ट समीकरण है। यही वृत्त का क्या है बच्चों, अभीष्ट समीकरण है, जिसे हम लोग डिराइव करने का प्रयास कर रहे थे। अब बात को समझने का प्रयास करिए। अब ये दो समीकरण आप लोगों को मिले, एक हमने बताया मानक रूप जो कि x square plus y square is equal to a square था, ये वृत्त का मानक रूप था, और ये दूसरा रूप है जिसका केंद्र हमें h कामा के पता होगा। आप थोड़ा सा इसमें से नोट पॉइंट रख करके डिस्कशन करिए। आप कहोगे सिंस आपको इक्वेशन मिला है x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square equal to r square, sorry a square. अब बच्चों यहाँ हम लोग क्या कहें, if h comma k is equal to zero comma zero हो जाए। जीरो कामा जीरो होने का मतलब इनडायरेक्टली हम लोग क्या बोल रहे हैं बच्चों, मूल बिंदु हो जाए तो क्या होगा। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, देखो x माइनस जीरो का whole square plus y minus zero का whole square equal to a square means x square plus y square is equal to a square. देखिए वही मानक रूप हमें प्राप्त हो जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स ये जो इक्वेशन हमें मिला है ये इक्वेशन इसको भी रिप्रेजेंट करता है, बाकी अपनी ओन इंफॉर्मेशन तो ये रिप्रेजेंट कर ही रहा है। अब बात होती है कि डियर स्टूडेंट्स इसका हम लोग यूज़ कैसे करेंगे। कुछ कुछ चीज़ें आपको अंदाज़ा लग रही होंगी कि अगर हमें किसी वृत्त का समीकरण, किसी सर्कल का इक्वेशन फाइंड करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, सर्कल की इक्वेशन को फाइंड करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले डियर स्टूडेंट्स हमें क्या करना होगा, उस वृत्त का केंद्र और उसकी त्रिज्या पता करनी होगी। अगर हमें किसी वृत्त का केंद्र और उसकी त्रिज्या पता है देन हम लोग बहुत ही ईजिली उस वृत्त का समीकरण ज्ञात कर सकते हैं। जैसे इसको आप लोग नोट करिए, कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं। आज डियर स्टूडेंट्स हमने आपको समझाया बहुत अच्छे से कि वृत्त क्या होता है, वृत्त का मानक समीकरण क्या होता है, उस वृत्त का क्या समीकरण होता है जिस वृत्त का केंद्र और त्रिज्या हमें डियर स्टूडेंट्स क्या हो ज्ञात हो, और कैसे इसका डेरिवेशन किया वो भी आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब मान लीजिए हमसे कहता है कि ऐसे वृत्त का समीकरण ज्ञात करो जिस वृत्त का केंद्र हमें दिया है। ध्यान दो डियर स्टूडेंट्स, जिस वृत्त का के, जिस वृत्त का केंद्र दो कामा चार है, साथ ही साथ बच्चों मान लो हमसे कह दिया कि इसकी जो त्रिज्या है वो पाँच है, तो हमें वृत्त का समीकरण ज्ञात करना है। तो अगर हम देखें तो अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम हमें केंद्र दिया है, केंद्र मीन्स बच्चों एच कामा के दिया है जो कि हमें टू कामा फोर दिया है। अगला बात करते हैं त्रिज्या माने ए दिया है जो कि पाँच इकाई डियर स्टूडेंट्स हमें दी गई है। अब आप सोचो अगर हमें वृत्त का केंद्र पता है और वृत्त की त्रिज्या पता है तो हम वृत्त का समीकरण कैसे ज्ञात कर पाएंगे डियर स्टूडेंट्स। अगर हम वृत्त का समीकरण निकालते हैं, ध्यान देना, तो वृत्त के समीकरण का सूत्र कौन सा लगाएंगे, x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to dear students कितना, ए स्क्वायर। बातें समझ में आ रही हैं? तो हो जाएगा x माइनस टू का whole square plus y minus four का whole square is equal to five का स्क्वायर। सिंप्लीफाई कर लेंगे, x माइनस टू का whole square plus y minus k का whole square is equal to twenty five, यही वृत्त का समीकरण हो जाएगा। अगर इसको हम लोग और ज़्यादा सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ a माइनस बी का होल स्क्वायर, यहाँ k नहीं फोर था, यहाँ पर बच्चों a प्लस जो है a माइनस बी का होल स्क्वायर लगा के इसको एक्सपेंड कर सकते हैं और इसका हम लोग क्या कर सकते हैं और व्यापक रूप निकाल सकते हैं, जो हम लोग आगे चल के डिस्कस करेंगे। अगर ये बात समझिए, कभी कभी क्या होता है, कहते हैं कि एक वृत्त दिया हुआ है जिसका समीकरण ये है, ठीक है, ये हमें दिया है, तो हमसे कहते हैं कि यह हमारे पास एक वृत्त दिया हुआ है, आप क्या करिए इस वृत्त का केंद्र और त्रिज्या बताइए। अभी बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें डियर स्टूडेंट्स हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। अभी जो मैंने आपको पढ़ाया उसके बिहाफ पर कैसे कैसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाएंगे छोटे नंबर में, वो हम डिस्कस कर रहे हैं। एक तो हमने ये बताया कि जब वृत्त का केंद्र और त्रिज्या पता हो तो समीकरण कैसे निकालेंगे। अब हम ये बात कर रहे हैं कि अगर हमें वृत्त का समीकरण पता है तो उसकी सहायता से हम उसका केंद्र और उसकी त्रिज्या कैसे निकालेंगे। तो डियर स्टूडेंट देखो, इसकी हम लोग इसको ऐसे कर सकते हैं, x माइनस टू ऐसे ना का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और प्लस इसको y माइनस फोर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं डियर स्टूडेंट्स, आराम से लिख सकते हैं। और इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, एट का स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई डाउट तो नहीं है। अब देखो डियर स्टूडेंट्स, ये वृत्त के समीकरण के रूप में आपको दिखने लगा होगा, तो इसकी हम तुलना कर देंगे। इसको हम लोग क्या करेंगे, कंपेयर कर लेंगे। किससे कंपेयर करेंगे, x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to a square से डियर स्टूडेंट्स हम लोग क्या करेंगे, इसे कंपेयर कर लेंगे, इसकी तुलना कर लेंगे। जब तुलना करेंगे तो आप देखोगे h के प्लेस पे माइनस टू लिखा हुआ है, k के प्लेस से बच्चों फोर लिखा हुआ है, a के प्लेस पे एट लिखा हुआ है। इट मीन्स हम अगर इसकी त्रिज्या को निकालना चाहें तो त्रिज्या का फार्मूला क्या होगा, h comma k means minus two comma four, ये हमें क्या हो जाएगी, वृत्त की त्रिज्या मिल जाएगी। हाँ सॉरी त्रिज्या कह रहे हैं, ये क्या मिल रहा है बच्चों, वृत्त का केंद्र मिल रहा है, ठीक है ना। अब यहीं पर अगर हम वृत्त की त्रिज्या की बात करेंगे तो r होता है मीन्स a होता है, तो a is equal to eight मिल जाएगा। तो इस दो तरह के छोटे छोटे क्वेश्चन इन कंसेप्ट का, इन लॉजिक का यूज़ करते हुए बनाए जा सकते हैं, जो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, ठीक है। ऐसे तमाम प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं जिसको आप लोग बहुत ही आसानी से डियर स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। आपकी बुक में बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है, बहुत सारे टॉपिक दिए हुए हैं। अभी सारे टॉपिक को हम लोग जब पढ़ेंगे तो हम लोग क्वेश्चन को और अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। आइए एक एग्जाम्पल हम आपकी बुक का लेकर के आपको सॉल्व करके दिखाते हैं, जो कि बुक का एग्जाम्पल है। देखिए डियर स्टूडेंट्स क्या है, कह रहा है कि ऐसे वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसका जो केंद्र है, ध्यान दो बच्चों, जिसका जो केंद्र है माइनस फोर कामा सिक्स और त्रिज्या एट है। केंद्र जो दिया है बच्चों कितना दिया है, केंद्र हमें कह रहा है कि माइनस फोर कामा सिक्स है, साथ ही साथ डियर स्टूडेंट्स त्रिज्या जो दे रही है वो आठ है। तो आपको पता है डियर स्टूडेंट्स कि एच कामा के जो आपको दे दिया गया वो माइनस फोर कामा सिक्स दे दिया गया और ए जो दे दिया गया वो एट इकाई या एट यूनिट आपको दे दिया गया। सही है। अब समीकरण निकालने का तरीका तो आपको पता ही है, समीकरण कैसे निकालते हैं डियर स्टूडेंट। समीकरण का सूत्र होता है x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to dear students क्या होता है, ए स्क्वायर होता है। चलिए वैल्यू पुट करिए, x प्लस फोर का whole square plus y minus six का whole square, a means eight का होल स्क्वायर। सिंप्लीफाई कर लेंगे, x प्लस फोर का whole square plus y minus six का whole square is equal to sixty four. यही जो होगा वृत्त का समीकरण होगा। अगर हम चाहें, अगर हम इसको चाहें तो और ज़्यादा सिंप्लीफाइड डियर स्टूडेंट्स कर सकते हैं। कैसे, इसको और बड़ा रूप बदलना हो, एक्स स्क्वायर प्लस सिक्सटीन लिखोगे, टू ए बी करोगे बच्चों एट एक्स आ जाएगा, प्लस वाई स्क्वायर आएगा, प्लस थर्टी सिक्स आएगा, माइनस टू ए बी करोगे तो ट्वेल्व वाई आएगा, इज इक्वल टू हमें यहाँ से सिक्सटी फोर मिल गया। अब देखो x square plus y square plus eight x minus twelve वाली, और इसको देखो सोलह हो गया और छत्तीस कितना हो जाएगा, छः छः बारह के दो, तीन एक चार एक पाँच, बावन हो गया, ठीक है, छः छः बारह के दो, तीन एक चार एक पाँच, ठीक है। अब इज इक्वल टू बच्चों कितना हो गया सिक्सटी फोर। अब इसको लिखोगे x square plus y square plus eight x minus twelve y is equal to उधर जाके माइनस कर दोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, ट्वेल्व मिल जाएगा, और यही आपका डियर स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऐसे भी लिखा जा सकता है, ऐसे भी लिखा जा सकता है। ये जो लिखा हुआ है ये वृत्त के मानक समीकरण के रूप का है, ये मानक रूप है, मीन्स कौन सा फॉर्म है बच्चों, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है। ये जो रूप आपको यहाँ दिख रहा है ये डियर स्टूडेंट्स इसका व्यापक रूप है, जिसको हम लोग जनरल फॉर्म के नाम से जानते हैं। जनरल फॉर्म का इक्वेशन हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिराइव करेंगे, साथ ही साथ नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसको और अच्छे से डिटेल में समझेंगे। बात समझ में आ रही है डियर स्टूडेंट्स? तो आज के इस लेक्चर में मैंने आप लोगों को क्या-क्या सिखाया, एक बार रिकॉल करिएगा सारी चीज़ों को, और अपनी नोट्स में सारे के सारे टॉपिक को डियर स्टूडेंट जरूर से जरूर नोट डाउन करिएगा और रिवाइज करिएगा, जिससे हम लोग जब नेक्स्ट लेक्चर में आए और नेक्स्ट टॉपिक का यूज़ करें तो नेक्स्ट टॉपिक में इन प्रीवियस टॉपिक्स का, इन प्रीवियस चीज़ों का यूज़ होता है। इसीलिए मैं कहता हूं कि हमेशा कॉपी और पेन लेकर के हमारी क्लास में बैठिए, जो कुछ भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ मेरे साथ साथ पढ़िए और नोट्स ज़रूर से ज़रूर बनाइए, नहीं तो लोग सोचते हैं ना बाद में बना लेंगे, तो बाद वाला काम डियर स्टूडेंट्स बाद का ही हो जाता है, वो अच्छे तरीके से हो नहीं पाता है। अगली चीज़, आप लोगों के पास आई होप बुक नहीं होगी, तो आज आप लोगों को रात में पीडीएफ बना करके मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल कर लें और उसमें सर्च कर लें DD Mathematical Solution, आपको अपना टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जिसमें ऑलरेडी लगभग सात हज़ार बच्चे इस समय जुड़ चुके हैं। वहां पर आपको बुक की पीडीएफ मिल जाएगी और उसको आप लोग क्या करेंगे, आराम से वहां से देखेंगे और समझेंगे और अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते चलेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में ही हमने वृत्त की शुरुआत की है। ये वृत्त का पहला लेक्चर था। आशा करते हैं कि आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आया है और आपको मेरी मेहनत दिख रही है कि मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इतना अच्छे से लेक्चर प्रोवाइड करा रहा हूँ, अच्छे से आपको पढ़ा रहा हूँ, तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ एक बार लेक्चर को ज़रूर शेयर करिए और जितने भी लोग लेक्चर देखते हैं उनको लाइक ज़रूर करना चाहिए और कमेंट सेक्शन में प्यार और सपोर्ट अपना दिखाते रहिएगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए और मस्त।